हिमाचल के जिला शिमला में राजधानी से उत्तरी भाग में राष्ट्रीय उच्च मार्ग 88 पर कराड़ा घाट से लगभग 15 किलोमीटर दूरी पर एक बेहद रमणीय पर्वत चोटी है। स्थानीय लोग इस स्थान को हरसंग धार तथा हशकर धार के नाम से जानते हैं। सोलन और शिमला के बनने सीमा क्षेत्र में आने वाला यह स्थान जिला मुख्यालय शिमला से लगभग अट्ठावन किलोमीटर की दूरी तय करने के पश्चात ग्राम पंचायत चनावक से लगभग पाँच किलोमीटर तथा दूसरे छोर चंडी गांव से भी लगभग इतनी ही ऊंचाई पर स्थित है, जहां से आप मंडी जिले के देव श्री मूल माहुनाग बखारी, देव बडे योगी, तीर्थ स्थल तत्तापानी, मां भीमाकाली देवी शाली, जाखू मंदिर तथा सोलन जिले के दारलाघाट और ऊंचे ऊंचे बर्फ से ढके पहाड़ों के विहंगम दृश्यों का नजारा देख सकते हैं। पहाड़ी की चोटी पर बना यह मंदिर वन अभ्यारण्य क्षेत्र मजाठल का सबसे ऊपरी भाग है, जो इस वन अभ्यारण्य की सुंदरता को चार चांद लगाता है। यह स्थल केवल सुंदर ही नहीं अपितु हजारों वर्षों से लोगों की अटूट आस्था का केंद्र रहा है। यह स्थल इस क्षेत्र के आराध्य देव श्री हरसंग जी महाराज के मूल स्थान के नाम से विख्यात है। यही कारण है कि दूर दूर से लोग यहाँ अपनी समस्याओं के समाधान हेतु पहुँचते हैं। चलिए बढ़ते हैं कहानी की ओर। जानकारी देते हुए ललित गर्ग तथा महेश ठाकुर ने बताया कि जनश्रुतियों किंवदंती सार इस कहानी का व्याख्यान किया जा रहा है। देवता की यह गाथा Suket Devta Live चैनल के माध्यम से आप सभी के समक्ष पेश की जा रही है। आप सभी से अनुरोध है कि Suket Devta Live चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब अवश्य करें। जनश्रुतियों और देव आवाहनी मंत्रों के माध्यम से देव हरसंग महाराज के विराट स्वरूप का पता चलता है कि इस आदि का कोई अंत नहीं। जितना अधिक भीतर जाते हैं नई कड़ियां खुलती जाती है, नई शाखाएं रूप ले लेती है। हजारों वर्ष पूर्व इस धार पर एक पिंडी जमीन पर उत्पन्न हुई। स्थानीय चरवाहों ने जब एक विचित्र नजारा देखा कि गाय की एक छोटी बछड़ी एक पत्थर पर दूध निकाल रही है, तो वह आश्चर्यचकित रह गए और यह बात क्षेत्र में आग की भांति फैल गई। देव क्रीड़ाओं और गुरुवर्ग के बताने पश्चात शिव स्वरूप हरसंग महाराज के उत्पन्न होने की बात समूचे क्षेत्र में फैल चुकी थी। पिंडी नुमा इस पत्थर के समीप एक और विशाल चपटा पत्थर है, जिसके समीप बैठकर पूरा गुरुवर्ग देव क्रीड़ाओं, देव कलाएं के माध्यम से लोगों की समस्याओं का निदान करता है। कुछ लोगों का मत है कि इस पत्थर के नीचे परियों का अखाड़ा क्रीड़ा स्थान है। जिस तरह से हिमाचल प्रदेश के भिन्न भिन्न स्थानों पर कुछ देवता क्षत्रिय रूप, पितृदेव तथा नाग के रूप में विराजमान है, उसी तरह से इस जनपद के लोग देव श्री हरसंग जी महाराज को ऋषि रूप में पूजते हैं।
इनकी वंशावली के माध्यम से पता चलता है कि हरसंग जी महाराज दामोदर गोत्र में उत्पन्न हुए हैं। किंतु आवहनी मंत्र के एक ज्ञाता बुजुर्ग के अनुसार ये कुंती पुत्र दामोदर है। संभवतः ब्राह्मण कुल से होने के कारण यह ब्राह्मण पुरुष में ही खेलते हैं। देव क्रीड़ाओं में गुर माध्यम से सदा यह बात स्पष्ट होती है कि उन्होंने इस एकांत निर्जन स्थान को केवल तपस्या के लिए ही चुना था। दामोदर गोत्र में उत्पन्न होने के कारण ही आज भी इन्हें दामोदर ऋषि ही स्थानीय लोगों द्वारा कहा जाता है। दामोदर ऋषि जी महाराज यहाँ हशकर धार पर प्रकट हुए थे। इसी कारण इनको श्री हशकर देवता के नाम से जाना जाने लगा। किंतु हिमाचल प्रदेश में स्थानीय बोलियों के असर के चलन से इनके नाम को अनेक नाम दे दिए गए। ज्यों ज्यों इनके मंदिरों का विस्तार हुआ, इनके नामों का भी रूप स्वरूप लगभग बदलता गया। इस निर्जन धार पर यह देव कहाँ से प्रकट हुए? इस संबंध में देववाणी में कुछ इस प्रकार कहा गया है। वार भी सरसा पार भी सरसा, बिच गंगा खाए, अंगे संगे नारसिंह चंज्याला, मूरे भीमा माई, केसा देशा ते आया, कैथा किता प्याना, नीले देशा ते आया, सरसा पट्टिया ते किता प्याना, चल दामोदर देवा पहाड़े जो जाना। हशकर पर्वत का ध्यान लगाया, हशकर पर आसन जमाया, डेरा लगाया, नीचे बगो सतलुज, गवालू एक बडोगुए गौचे नहाया खलियाया, बाछिए दूध पलियाया। लगभग शताब्दी पूर्व सरसा पट्टी से आया कराड़ू समुदाय कराड़ाघाट बसे लोग इन्हें अपने इष्ट होने की बात बताते हैं कि संभवतः देवऋषि उन्हीं के साथ यहाँ पर आकर बसे थे। इसके लिए वह इस लोक उक्ति का सहारा लेते हैं कि वार भी सरसा पार भी सरसा, बीच दामोदर देव, कोई न जाने इसको और कराड़ू जाने इसका भेऊ। प्राचीन भज्जी रियासत के लोग इन्हें हर्षंग और हशिंग के नाम से जानते हैं तथा बाघल के लोग इन्हें हरसंग कहकर पुकारते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इनके मंदिरों के विस्तार और देव परंपराओं की और उन शक्तियों की जो इनके साथ विराजमान है। बजीरना हरसिंह देव, चंजाला अजय पाल राणा, देवी भीमा काली, देवी मनसा, देवी परिया, देव दरवानी, बटकू देव, खोड़ू देव, अठारह खरुनियों, सिद्ध बाबा तथा साथ में और भी छत्तीस अन्य देवी देवता हैं। देवता हरसंग महाराज के प्रमुख स्थान हरसंग धार, कोठी बड़ोग, ज्येष्ठ स्थान देवता कोठी चनावक तथा कोठी कशलोक। देवता के अन्य मुख्य स्थान जूट ढाक, चनावक टिब्बा, सोहल की बनी, नालावन, पनोही गांव, गांव खुनारा, रोरी गांव, जुड़लू, मचरियाना, बड़ोग, नारसिंह वीर स्थान पाटी, कशलोक गांव तथा अनेकों अन्य। हशकर धार से दो किलोमीटर की दूरी पर स्थित जूट के ढाक में देव हशिंग अपनी शक्तियों के साथ विराजित हुए। गौरतलब है कि यहाँ पर एक पानी का चश्मा है जो कि साल के बारह महीनों में कभी नहीं सूखता।
कहते हैं आज भी सुबह के समय ब्रह्म मुहूर्त में देव यहाँ स्नान करते हैं। इसके बाद देव महाराज के मेहरों अर्थात मूर्तियों के उत्पन्न होने का पता चलता है कि बहुत समय पूर्व चनावक से ही एक किलोमीटर की दूरी पर गांव जुडलू खुनारा में एक विशालकाय खेत में उनका एक लकड़ी और मिट्टी का मंदिर बनाया गया था। देव शक्तियों के साथ कुछ और छत्तीस तरह की शक्तियां जैसे डाकिनी, शाकिनी, जोगन, वीर इत्यादि हैं। देवता हरसंग जी महाराज की अन्य गाथाओं को जानने के लिए बने रहे Suket Devta Live चैनल के साथ। जल्द जानेंगे देवता और राजा की कहानी अगले भाग में। देवभूमि के देवी देवताओं की कहानियों को जानने के लिए देखते रहिए Suket Devta Devoutsav Live, हिमाचल प्रदेश का प्रथम देवी देवताओं की संस्कृति को समर्पित चैनल। यूट्यूब पर Suket Devta Live चैनल को सब्सक्राइब करें तथा आगामी अपडेट पाने के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। मंदिरों के लाइव दर्शन करने के लिए हमें Facebook तथा इंस्टाग्राम पर फॉलो करना ना भूलें। यूट्यूब चैनल, Facebook तथा इंस्टाग्राम के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। हमारा प्रयास अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट करना ना भूलें। जय हो नागा।